नमस्कार मैं हूँ शाइलेंद राठा और आप देख रहे हैं सापों की इस अद्बुत दुनिया में आप नांग का एक जोड़ा जो की बिल्कुल लिप्ते हुए हैं आपस में और यह जोड़ा मैंने अभी-भी इसी बागीचे से पकड़ा है जैसा कि आप देख रहे हैं यह बहुत ही फुर्थीले और तेज तर्रार मैं इनके बारें बताना चाहूंगा कि यह बहुत ही विशाइली प्रजाति के नांग हैं और यह बहुत ही धावक भी होते हैं बड़ी तेज दवड़ कर काटते हैं यह और साथ ही इनका जो भोजन होता है वो इन बागीचों में मि पूर ही रहना चाहिए और यह किस तरह से दवड़ते हैं क्या करते हैं देखिएगा मैं जैसे इनको जमें पर छोड़ूंगा यह बड़ी ही विश्चा से जाने या भागने का भी प्रत्म करेंगे अभी अब यह मुझे काटने के लिए अब प्रेडित हो रहे हैं या काटने के प्रयास कर रहे हैं यह अधुद जोड़ा क्यातियों जब यह बहुत घूसे में होते हैं टो कैते हैं कि अपना जगह नहीं चोड़ते हैं साइदे इब यह बहुत ही कि मैंने इनके साथ में बहुत अखेल किया है और यह दोनों किस तरह से हाथ लगाए हुए वैटे हैं मेरे उपर कि यह साथ मुझे अपकाटना चाहते होंगे क्योंकि मैंने इनको बहुत परेशान किया है कि मैं आपको इनकी पहचान बताता हूं कि जिसका यह फन थोड़ा सा गोल और यह ज्यादा उठी हुई है यह नागिन है जिसके जो फन होता है उसकर जो ब्लैक के साथ में भाइट स्वाट नहीं होते हैं वह नागिन होती है जबकि पीछे जो फन किये हुए बैठा है उसका अपेच्छा करति से कुछ ज्यादा चोड़ा है और लंबाई में भी है साथ ही आप देख पा रहे हो तो इसका ब्लैक जो यू आतार बना हुआ है उसके साथ साथ में वाइट कलर का भी है तो यही बहुत बढ़ी पहचान होती है नाग और नागिन में और पिर जो नाग हो नाग की यह पेच्छा क्योंकि कहा जाता है कि जो नागिन होती है वह ज्यादा नांग से तदर और गुस्से से भरी हुई होती है यह पूरी तरह से हमको काटने के लिए तैयार है मैं